Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, उत्तराखंड के महत्वपूर्ण एमसीक्यू की हमारी एक सीरीज चल रही है जिसका पार्ट 32 आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूं। इससे पहले इस सीरीज़ के 31 पार्ट्स हमारी YouTube channel study with aim पर अपलोड कर दिए गए हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू इन वीडियोज़ में प्रोवाइड कराए गए हैं। जिन लोगों ने इन वीडियो को नहीं देखा है तो हमारे YouTube channel study with aim पर विजिट करके देख सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे जो कि आपके आगामी uttarakhand police, patwari, लेखपाल, बंदी रक्षक, LDC and other one day exam के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक जरूर देखें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अराउंड 6.3 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज का पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला सदस्य कौन थी? देखिए, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला सदस्य थी सुधा पांडे। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का मुख्यालय हरिद्वार में स्थित है। हरिद्वार में उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का मुख्यालय है। और देखिए, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की अधिसूचना चौदह मार्च चौदह मार्च 2001 को जारी हुई और 15 मई 2001 को लोक सेवा आयोग नए संगठन के रूप में शुरू हुआ और इस आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे N P Navani. N P Navani इस आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे, जिनका कार्यकाल चार माह का था। चार माह का इनका कार्यकाल था। और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला सदस्य थी सुधा रानी पांडे। नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूक विनिमय प्रथा किस जनजाति में प्रचलित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, मूक विनिमय प्रथा ये प्रचलित है राजी जनजाति में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके अलावा राज्यों में एक और प्रथा का प्रचलन भी है जिसका नाम है वधु मूल्य प्रथा। वधु मूल्य प्रथा।
इस प्रथा का प्रचलन भी है राजी जनजाति में। बात करें थारू जनजाति की, तो थारू जनजाति में भी एक प्रथा का प्रचलन है जिसका नाम है दिखनौरी प्रथा। दिखनौरी प्रथा का प्रचलन किसमें है, किस जनजाति में? थारू जनजाति में। नोट डाउन कर लीजिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। और भोटिया जनजाति की बात करें तो भोटिया जनजाति में देखिए तत्सत प्रथा, तत्सत प्रथा और दामोला प्रथा, तत्सत प्रथा और दामोला प्रथा का प्रचलन किस जनजाति में है? ये प्रथा प्रचलित है भोटिया जनजाति में। और जौनसारी जनजाति की बात करें तो इसमें प्रचलित है गणात प्रथा। गणात प्रथा का प्रचलन है जौनसारी जनजाति में। तो चारों प्रथाएं, चारों जनजातियों में जो प्रथाएं प्रचलित हैं ये आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में ऊन नगरी, राज्य में ऊन नगरी के नाम से प्रसिद्ध है। देखिए ऊन नगरी के नाम से प्रसिद्ध है मुंशियारी। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जोहार क्षेत्र का प्रवेश द्वार मुंशियारी को कहा जाता है। और मुंशियारी किस जनपद के अंतर्गत आता है? पिथौरागढ़ जनपद में ये स्थित है मुंशियारी। और देखिए प्राचीन नाम की बात करें, मुंशियारी का प्राचीन नाम क्या था? तिकसेन। तिकसेन मुंशियारी का प्राचीन नाम है। मुंशियारी में ऊनी वस्तुएं जैसे शॉल, कालीन, पाशमीना, दुशाले मिलती हैं, ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा देखिए एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि मुंशियारी में सुरेंद्र सिंह पांगती जी के घर पर निजी संग्रहालय है, जिसे क्या कहा जाता है? मास्टर जी का संग्रहालय कहा जाता है। ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आगामी एग्जाम के लिए। अगला देखिएगा, उत्तराखंड में कौन सा आभूषण हाथ में पहनने वाला है? तो देखिए उत्तराखंड में इन चारों में से ऐसा कौन सा आभूषण है जो हाथ में पहना जाता है? तो इस आभूषण का नाम है मुंदरी। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अंगूठी, ध्यान दीजिएगा, अंगूठी हाथों की उंगलियों में पहनते हैं और इसी को ही मुंदरी या मुंदड़ी, मुंदरी या मुंदड़ी कहा जाता है। मुंदड़ी या मुंदरी कहा जाता है जो हाथों की उंगलियों में अंगूठी पहनी जाती है उनको। और देखिए तुगियल की बात करें तो तुगियल कुमाऊं क्षेत्र में कान में पहनने वाला आभूषण है, कान में पहना जाने वाला आभूषण है। और फूली जो है ये नाक में पहनी जाती है और इसको कील भी कहा जाता है, कील भी कहा जाता है फूली आभूषण को। और इमरती आभूषण जो है, इमरती पैरों में पायल के साथ पहनी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊपरी गंगा नहर का निर्माण किस वर्ष पूर्ण हुआ? देखिए ऊपरी गंगा नहर इसका निर्माण पूर्ण हुआ वर्ष अठारह सौ चौवन ईस्वी में। ऑप्शन फर्स्ट बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए राज्य की सबसे पुरानी नहर है ऊपरी गंगा नहर, राज्य की सबसे पुरानी नहर है और इस नहर का निर्माण अठारह सौ बयालीस से लेकर अठारह सौ चौवन के बीच हुआ था। यह नहर हरिद्वार से, देखिए ये ऊपरी गंगा नहर जो है ये कहाँ से निकाली गई है? हरिद्वार से निकाली गई है। कहाँ तक? कानपुर तक। हरिद्वार से कानपुर तक ऊपरी गंगा नहर निकाली गई है और इस नहर को बनाने का पूर्ण श्रेय, ऊपरी गंगा नहर को बनाने का पूर्ण श्रेय जो है ये किसको दिया जाता है? एक ब्रिटिश इंजीनियर को दिया जाता है जिसका नाम है P B Cautley. P B Cautley, P B Cautley को इस नहर को बनाने का पूर्ण श्रेय दिया जाता है, इसलिए पीबी कॉटले को आधुनिक भगीरथ भी कहा जाता है। देखिए आधुनिक भगीरथ किसको कहा जाता है? पीबी कॉटले। जिस तरीके से भगीरथ जो है ये गंगा जी को धरती पर लेके आए थे, उसी तरीके से पीबी कॉटले ने ऊपरी गंगा नहर का निर्माण किया था हरिद्वार से लेकर कानपुर तक, इसलिए इनको आधुनिक भगीरथ भी कहा जाता है। और देखिए आपका ऊपरी गंगा नहर जो है इस नहर का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? लॉर्ड डलहौजी के द्वारा। लॉर्ड डलहौजी के द्वारा इस नहर का उद्घाटन किया गया। आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है कि ऊपरी गंगा नहर इसकी लंबाई कितनी किलोमीटर की है। जल्दी से कमेंट कीजिएगा कमेंट सेक्शन में। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड नन्ही दुनिया कल्याणकारी संस्था के संस्थापक कौन हैं? देखिए उत्तराखंड नन्ही दुनिया कल्याणकारी संस्था के संस्थापक हैं आशु सात्विका गोयल। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और देखिए दिव्या रावत की बात करें तो दिव्या रावत को उत्तराखंड की मशरूम गर्ल कहा जाता है, मशरूम गर्ल कहा जाता है दिव्या रावत को। अगला क्वेश्चन देखिए, राज्य का सर्वाधिक जैव विविधता वाला क्षेत्र कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्य का सर्वाधिक जैव विविधता वाला क्षेत्र कौन सा है? ये है फूलों की घाटी। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए फूलों की घाटी चमोली जनपद में स्थित है।
चमोली में नर एवं गंधमादन पर्वतों के मध्य स्थित है फूलों की घाटी और इसकी खोज 1931 ईस्वी में फ्रैंक स्माइथ द्वारा की गई। देखिए, फूलों की घाटी को वर्ष उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया और यह राष्ट्रीय उद्यान सतासी दशमलव पाँच वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला है। फूलों की घाटी को वर्ष 2005 को यूनेस्को में विश्व धरोहर घोषित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए गाइस, वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है आपको अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सअप ग्रुप्स में। और बताइएगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके कि आउट ऑफ ट्वेंटी आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट थे। और देखिए यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट भी बताए जा रहे हैं, जितने भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे बताए जाते हैं उसके साथ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताए जाते हैं, तो आप इन्हें नोट डाउन जरूर कीजिएगा जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए आगामी सभी उत्तराखंड एग्जाम के लिए ये वीडियो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डेली रात को आठ बजे प्रोवाइड कराई जाती है आपको, तो आठ बजे आप उत्तराखंड की क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। अगला देखिए, भगवान राम ने अंतिम समय में किस स्थान पर तपस्या की थी? भगवान राम ने अंतिम समय में तपस्या की थी देवप्रयाग में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देवप्रयाग जो है ये भागीरथी, भागीरथी और अलकनंदा, भागीरथी और अलकनंदा नदियों के संगम पर स्थित है। और देखिए देवप्रयाग में भगवान राम का रघुनाथ मंदिर भी है, रघुनाथ मंदिर भी यहीं पर है देवप्रयाग में, जो कि किस शैली में बना है? द्रविड़ शैली में बना है। देवप्रयाग का अन्य नाम की बात करें तो सुदर्शन क्षेत्र एवं इंद्रप्रयाग इसके अन्य नाम हैं। और भगवान राम ने अपने अंतिम समय में यहीं पर तपस्या की थी देवप्रयाग में। ये सारे पॉइंट्स ध्यान रखने हैं। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज़ाद हिंद फौज में वीरता दिखाते हुए कितने गढ़वाली सैनिक शहीद हुए थे? देखिए आज़ाद हिंद फौज में वीरता दिखाते हुए 800 गढ़वाली सैनिक जो हैं ये शहीद हुए थे। ऑप्शन फोर्थ तो बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए 1941 ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 1941 ईस्वी में आज़ाद हिंद फौज का गठन हुआ और इसका गठन किसने किया था? आज़ाद, आज़ाद हिंद फौज का गठन कैप्टन मोहन सिंह ने किया था। कैप्टन मोहन सिंह ने आज़ाद हिंद फौज का गठन किया। 1943 ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा 1943 ईस्वी में सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में आज़ाद हिंद फौज की बागडोर संभाली, जिसमें उत्तराखंड के 12% सैनिक यानी लगभग पच्चीस सौ ढाई हजार सैनिक इसमें थे। लगभग उत्तराखंड के 12% सैनिक यानी ढाई हजार सैनिक इसमें थे आज़ाद हिंद फौज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोटद्वार में गोरक्षणी सभा की स्थापना कब हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए कोटद्वार में हुई गोरक्षणी सभा की स्थापना और ये किस वर्ष हुई? ये हुई थी वर्ष 1907 ईस्वी में। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1907 ईस्वी में धनी राम वर्मा, धनी राम वर्मा ने कोटद्वार में, धनी राम वर्मा ने कोटद्वार में गोरक्षणी सभा की स्थापना की। अगला क्वेश्चन है, भीष्मचंद की हत्या किसने की थी? देखिए भीष्मचंद जो है, चंद शासक भीष्मचंद की हत्या किसने की थी? इनकी हत्या की थी गजवा ने। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भीष्मचंद ने चंपावत से राजधानी अल्मोड़ा स्थानांतरित की थी। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन से ऐसे चंद शासक थे जिन्होंने राजधानी चंपावत से अल्मोड़ा स्थानांतरित की? तो ये थे भीष्मचंद, जिन्होंने चंपावत से राजधानी अल्मोड़ा स्थानांतरित की। और अल्मोड़ा में खगमरा किला, अल्मोड़ा में खगमरा का किला स्थित है और ये किला किसने बनाया था? भीष्मचंद ने बनाया था। और देखिए भीष्मचंद का ताम्रपत्र भी यहाँ पर मिला, ये आपको ध्यान में रखना है। भीष्मचंद का एक ताम्रपत्र मिला है जो किस ईस्वी का है ये आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएंगे। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपेश्वर में जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान की स्थापना किस वर्ष हुई? गोपेश्वर में हुई है जड़ी बूटी एवं शोध, जड़ी बूटी शोध एवं विकास संस्थान की स्थापना और ये हुई वर्ष उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए गोपेश्वर का प्राचीन नाम था गोपाला, गोपाल सॉरी गोपाल, गोथला और गोस्थल इसका प्राचीन नाम था। और गोपेश्वर के रुद्र शिव मंदिर में छठवीं शताब्दी के, गोपेश्वर में स्थित है रुद्र शिव मंदिर, यहाँ पर छठवीं शताब्दी के नाग राजाओं के त्रिशूल लेख मिले। गोपेश्वर मंदिर विदिशा के नागवंशी राजा गणपति नाग ने हिमाद्री शैली में बनाया था। किस शैली में बनाया था? हिमाद्री शैली में इन्होंने ये बनवाया था और जिसका प्राचीन नाम था रुद्र महालय। नोट डाउन कर, कर लीजिए, इसका प्राचीन नाम क्या था? रुद्र महालय।
अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली कुमाऊं क्षेत्र में पहला भू बंदोबस्त किसने किया था? देखिए काली कुमाऊं में पहला भू बंदोबस्त ये किया था रतन चंद ने। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। गाइस वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में आप सभी लोग कमेंट कर रहे हैं इसलिए आपको तहे दिल से शुक्रिया। बहुत अच्छा लगता है आपके कमेंट्स पढ़ के, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिएगा। इसके साथ ही आप सभी लोग अपना स्कोर टाइप जरूर कीजिएगा, इससे आपकी तैयारी पता चल जाएगी आपको आपकी कितनी तैयारी चल रही है। बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं आप सभी लोग, जितने लोग भी आप कमेंट कर रहे हैं। और भी ज़्यादा से ज़्यादा लोग से रिक्वेस्ट करती हूँ कि कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। और आज की ये वीडियो आपको कैसी लग रही है ये आपको कमेंट करके बताना है। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विलियम ट्रेल ने ट्रेल पास दर्रे को कब पार किया था? देखिए विलियम ट्रेल ने ट्रेल पास दर्रा इसको पार किया था वर्ष उन्नीस सौ सॉरी वर्ष 1830 ईस्वी में। ऑप्शन सेकंड बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ट्रेल पास दर्रा ये पिथौरागढ़ व बागेश्वर के बीच में पड़ता है। ध्यान दीजिएगा पिथौरागढ़ और बागेश्वर, तो इन दो जिलों को जोड़ता है ट्रेल पास दर्रा। यहाँ पर बीच में पड़ जाता है पिथौरागढ़ और बागेश्वर के ट्रेल पास दर्रा। और ट्रेल पास दर्रा की खोज ट्रेल ने की थी, कब करी? 1830 ईस्वी में ट्रेल ने इसकी खोज करी, जिनके नाम पर इस दर्रे का नाम रखा गया। और देखिए पिथौरागढ़ और चंपावत को कौन सा दर्रा जोड़ता है? चंपावत व पिथौरागढ़ के बीच कौन सा दर्रा पड़ता है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो इसका नाम है लासपा दर्रा। लासपा दर्रा नोट डाउन कर लीजिएगा, पिथौरागढ़ व चंपावत के बीच पड़ता है लासपा दर्रा। अगला क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में कुमाऊं पर रोहिलों का आक्रमण हुआ था? देखिए रोहिलों का आक्रमण हुआ कुमाऊं पर कल्याण चंद चतुर्थ के शासनकाल में। ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए जो कल्याण चंद्र चतुर्थ हैं इनका कार्यकाल 1730 से लेकर 1747 ईस्वी तक रहा और कल्याण चंद्र चतुर्थ के समय 1743 से 1745 ईस्वी को कुमाऊं पर रोहिलों का आक्रमण हुआ। और देखिए रोहिला आक्रमण के समय गढ़वाल का शासक कौन था? रोहिला आक्रमण के समय गढ़वाल का शासक था प्रदीप शाह।
प्रदीप शाह गढ़वाल का शासक था। प्रदीप शाह ने चंद शासक की क्या की, हेल्प करी, मदद करी प्रदीप शाह ने चंद शासक की। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहिला आक्रमण के समय चंद शासक की हेल्प करी थी प्रदीप शाह ने। अगला देखिए, गैरसैंण को चंद्रनगर नाम किस वर्ष दिया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए गैरसैंण को चंद्रनगर नाम दिया गया था वर्ष उन्नीस सौ बयानवे ईस्वी में। ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देखिए वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को श्रद्धांजलि देने हेतु गैरसैंण का नाम यूकेडी ने चंद्रनगर किया था। गैरसैंण जो है ये कहाँ पर है? चमोली जिले में स्थित है। गैरसैंण और दूधातोली व व्यास श्रृंखलाओं से ये घिरा है। उन्नीस सौ बयानवे को उत्तराखंड क्रांति दल यानी यूकेडी ने अपना पहला ब्लूप्रिंट जारी करते हुए गैरसैंण को प्रस्तावित राजधानी माना और उसका नाम क्या रखा? चंद्रनगर रखा। यूकेडी ने इसका नाम, उत्तराखंड क्रांति दल ने इसका नाम क्या रखा? चंद्रनगर रखा। और कौशिक समिति ने प्रस्तावित राज्य की राजधानी गैरसैंण बनाने की सिफारिश की थी। और देखिए ग्यारह जनवरी ग्यारह जनवरी 2001 को अंतरिम सरकार ने स्थायी राजधानी चयन आयोग का गठन किया, जिसको पुनः निर्वाचित सरकार ने नवंबर 2002 को पुनर्जीवित किया। और देखिए दो हज़ार सत्रह से 2017 में गैरसैंण विधानसभा का सत्र जो है ये प्रारंभ हुआ। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं में किस क्षेत्र को मानस खंड से शैल देश कहा गया है? देखिए कुमाऊं के किस क्षेत्र को मानस खंड में शैल देश कहा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गंगोली हाट को। कुमाऊं के कुमाऊं क्षेत्र को मानस खंड में, कुमाऊं क्षेत्र के देखिए मानस खंड में गंगोली हाट को शैल देश कहा गया है, ये ध्यान रखिएगा। गंगोली हाट जो कि पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है, कहाँ पर स्थित है? पिथौरागढ़ जनपद में ये स्थित है और सरयू व रामगंगा नदी के बीच ये स्थित है। यहाँ मनकोटी राजाओं का शासन रहा था। गंगोली हाट में किन राजाओं का शासन रहा? मनकोटी राजाओं का यहाँ पर शासन रहा। और मनकोटी राजाओं के बारे में जानवी नौला, जानवी नौला के एक लेख में मिलता है, ये ध्यान रखिएगा। और देखिए गंगोली हाट जो है ये राजा सुजान देव, राजा सुजान देव ने बसाया। गंगोली हाट में ही हाट कालिका का मंदिर भी स्थित है। यहाँ पे प्रसिद्ध मंदिर है ये हाट कालिका का मंदिर, जो कि आपके गंगोली हाट में ही स्थित है। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड में चकबंदी आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? देखिए उत्तराखंड में चकबंदी आंदोलन इसकी शुरुआत की गणेश गरीब ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन थर्ड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए गणेश गरीब को भारत गौरव सम्मान से भी नवाजा गया है। अगला देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में पंच धाराओं में शामिल धाराएं हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इनमें से कौन सी धारा ऐसी है जो पंच धाराओं में शामिल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। देखिए कुर्मो धारा, उर्वशी धारा, भृगु धारा सभी पंच धाराओं में सम्मिलित है, तो उपयुक्त सभी ऑप्शन फोर्थ इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। देखिए ये सभी धाराएं कहाँ पर हैं? ये सभी धाराएं हैं बद्रीनाथ धाम में, बद्रीनाथ धाम में स्थित है पंच धाराएं। पंच धाराओं में कौन कौन से शामिल है? एक हो गया आपका कुर्मो धारा, दूसरा होता है इंदु धारा, तीसरा है उर्वशी धारा, चौथा है भृगु द्वारा धारा, भृगु धारा और पांचवा है प्रहलाद धारा, प्रहलाद धारा। तो ये सभी पंच धाराएं जो हैं ये नोट डाउन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है आगामी एग्जाम के लिए। और ये धाराएं कहाँ पर स्थित है? बद्रीनाथ धाम में स्थित है। इसके अलावा देखिए पंच धाराओं के अलावा पंचशिलाएं, पंचशिलाएं या पांच शिलाएं भी बद्रीनाथ धाम में स्थित हैं। तो पांच शिलाएं कौन कौन सी है नोट डाउन कर लीजिए। एक है नरसिंह शिला, दूसरा है नारद शिला, तीसरा है गरुड़ शिला और चौथा है ब्रह्मपाल शिला और पांचवा है मार्कंडेय शिला, मार्कंडेय शिला। तो ये शिलाएं भी कहाँ पर हैं? पंचशिलाएं बद्रीनाथ धाम में स्थित है। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, खीराकोट आंदोलन का संबंध था। देखिए खीराकोट आंदोलन जो था ये किससे संबंधित था? ये था खड़िया खनन से। ऑप्शन फर्स्ट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए खीराकोट आंदोलन अवैध खड़िया खनन के विरुद्ध चलाया गया था और इस आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? इस आंदोलन का नेतृत्व किया राधा भट्ट ने। राधा भट्ट के द्वारा इस आंदोलन का नेतृत्व किया गया। राधा भट्ट जो है ये प्रख्यात समाज सेविका, पर्यावरण कार्यकर्त्री, गांधीवादी विचारक और लेखिका थी। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी से लेकर उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी तक ये भूदान यात्रा में सक्रिय रही। और देखिए उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ तिरसठ के दौरान इन्होंने अपने ही गांव में गांधीवादी आदर्शों और कार्यप्रणाली पर आधारित समाज सेवा के प्रचार किए। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट आंदोलन था खीराकोट का आंदोलन, जो कि खड़िया खनन, अवैध खड़िया खनन के विरुद्ध चलाया गया था और इसका नेतृत्व किया राधा भट्ट ने। सारे पॉइंट्स आपको नोट डाउन कर लेने हैं गाइस, आपके आगामी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है।
ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डेली आपको ये वीडियोस प्रोवाइड कराई जा रही है हमारे YouTube channel study with aim पर, तो आप YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।